मेरा सवाल आप दोनों से है कि आप लोग एक दूसरे के खिलाफ बोलते हैं विदेश में जाकर के, तो ये कहीं ना कहीं हमारे देश की छवि को खराब कर रहा है, तो छवि को सुधारेगा कौन?
ठीक है शहजाद जी, इसका आप जवाब दीजिए।
आपका बहुत सुंदर सवाल है। देखिए, हम किसी को भी जाकर बोले देश में, विदेश में, तो वो एक देश के बारे में नहीं बोला है। जो भी उन्होंने बयान गिनवाए वो देश के लिए नहीं थे, परंतु कुछ लोग अपने आप को देश समझते हैं। पर मैं पूछना चाहता हूं, जब देश का डीजीएमओ अनाउंस करता है सर्जिकल स्ट्राइक, आर्मी अनाउंस करती है, उस पर सवाल उठाना। जब देश का नेवी और एयरफोर्स, सॉरी एयरफोर्स और आर्मी कहता है बालाकोट एयर स्ट्राइक हुआ, उस पर सबूत मांगना। आप देखिए, जब ओसामा बिन लादेन मारा गया, ओबामा ने आके अनाउंसमेंट की, क्या किसी एक रिपब्लिकन ने पूछा ओबामा जी लाश तो दिखाइए ओसामा की? पर यहां पर देश विरोध पे उतर आते, मोदी विरोध करते करते। मैं आपको एक एग्जांपल देता हूं, वाजपेयी जी थे, जब नरसिम्हा राव जी की सरकार थी तो उन्होंने किसी और को नहीं, वाजपेयी जी को बोला कि जाकर भारत का पक्ष रखो। और वाजपेयी जी भी कभी ये नहीं कहते थे कि नरसिम्हा राव जी आपकी सरकार में नहीं जाऊंगा, उन्होंने जाकर रखा और भारत ने पाकिस्तान के खिलाफ
ठीक है आलोक जी जवाब दीजिए। क्या नए संसद भवन से लेकर सेना पर प्रश्न करना मोदी विरोध में आपके लिए, आप ही की छवि के लिए नुकसानदायक हो जाता है?
देखिए, हम अगर पुलवामा के जवान शहीद हुए उन पर सवाल नहीं पूछेंगे तो हम किस बात का विपक्ष? अगर चाइना घुसकर बैठेगा, सैटेलाइट इमेजेस आएंगी, मीडिया से खबरें आएंगी, इन्हीं के सांसद अरुणाचल के कहेंगे संसद में खड़े होकर कि वो घुस आए हैं, तब भी विपक्ष सोता रहे, क्योंकि मोदी जी जो हैं वो मोदी जी हैं, इसलिए मुमकिन है सवाल पूछे जाएंगे और यही विपक्ष का काम है। अगर हम सवाल नहीं पूछेंगे तो आने वाला जो हमारी जनरेशन है वो हमें माफ नहीं करेगी।
सर्जिकल स्ट्राइक, सर्जिकल स्ट्राइक का सबूत मांगना क्या सबसे बड़ा पिछली पिछले चुनाव का सबसे बड़ी गलती हो गई, चूक हो गई?
मोदी साहब का काम यह था ना कोई घुसा है। मैं फिर कहूंगा, मैं फिर कहूंगा, देखिए, मैं समझता हूं कि सर्जिकल स्ट्राइक पहले भी हुई, लेकिन सर्जिकल स्ट्राइक के नाम पर वोट मांगना गलत था और उस पर सवाल खड़े किए गए।
हम्म।
सर्जिकल स्ट्राइक हुई, उसके सबूत मांगना, मैं उस पर सहमत नहीं हूं, लेकिन देश का यह भी जानना जरूरी है कि 300 किलो आरडीएक्स कहां से आया।
दो प्रश्न और लेंगे फिर आप जल्दी से जल्दी
क्या मोदी जी ने फोन पर बात की सतपाल मलिक से?
नहीं, इसका देखिए
नहीं की। वो व्यक्ति जो सीधा मोदी जी पर आरोप लगा रहा है वो आज भी बीजेपी में क्यों?
जवाब दीजिए शहजाद जी, जवाब दीजिए।
एक वाक्य देखिए, ये महत्वपूर्ण विषय है। उसी इंटरव्यू को, हालांकि मुझे पता नहीं सतपाल मलिक आपको इंटरव्यू देंगे नहीं देंगे, आप पूछेगा उनसे इंटरव्यू के लिए, पर उन्होंने अपने इंटरव्यू में कहा कि इसमें कोई दो राय की बात नहीं है कि उतना आरडीएक्स पाकिस्तान ने लाया, पर अधीर रंजन चौधरी ने कहा कि इसमें जांच होनी चाहिए कि इंडियन एजेंसीज इन्वॉल्व है कि नहीं है। दूसरी बात, इन्होंने अभी अरुणाचल के हमारे सांसद की बात की कि चाइनीज इंकर्जन के बारे में, उनका ट्वीट खोलकर बता रहा हूं। उन्होंने ट्वीट करके कहा है कि यह बात मैंने बिल्कुल कही कि चाइनीज इंकर्जन हुआ है, पर वो इंकर्जन कांग्रेस के जमाने में बासठ में हुआ, कोई फ्रेश इंकर्जन नहीं हुआ। ये तापिर गांव का ट्वीट है। ये आधे तथ्य देना, बहकाना, बौखलाना, ये करना बंद कर दीजिए आलोक जी।
मैं उत्तर दूंगा।
चलिए ठीक है, दो प्रश्न जल्दी से जल्दी पूछिए।
संसद, संसद की कार्रवाई से उस सांसद का बयान हटा दिया गया। ये ट्वीट लेकर खड़े हैं, आज हैकर से वो बयान भी ढूंढो तो नहीं निकलता।
बताइए।
इनका ये काम मैंने ट्राई किया था।
अच्छा, आपने ट्राई किया था?
मेरा सवाल है कि ऑपोजिशन का काम होता है क्वेश्चनिंग करना और सरकार उसका आंसर उसके आंसर के लिए लाइबल होती है। लेकिन हमारे देश में ऑपोजिशन हमेशा हेट करता रहता है। कब तक कांग्रेस बीजेपी
आलोक जी की तरफ देखिए, वो शहजाद जी हैं, वो बीजेपी के हैं, ये हैं आलोक जी।
मैं मनोवैज्ञानिक नहीं हूं।
कब तक बीजेपी कांग्रेस और कांग्रेस बीजेपी को टारगेट और ब्लेम करती रहेगी?
जवाब दीजिए
देखिए, मैं एक एक चीज, एक ही वाक्य फिर आलोक जी जवाब दे। मैं तो बोलता हूं कि देखिए, हम बता रहे हैं कि देश में पांच मेट्रो थे चौदह से पहले, आज सत्ताईस मेट्रो आ गए। आलोक जी अपना काम गिनवाए। ग्यारहवीं स्थान पर अर्थव्यवस्था थी, हम पांचवें पे आ गए।
आलोक जी, आलोक जी, आलोक
सत्तर एयरपोर्ट इन्होंने सत्तर वर्ष
देखिए
ठीक है, आलोक
में बनाया, हमने सत्तर और बना दिए।
देखिए, हाँ बिल्कुल बिल्कुल, मैं बताता हूं, देश के ऊपर चार गुना कर्जा हो गया, क्या ये सच नहीं है?
ये आंकड़े पे डिबेट करते हैं ना आलोक जी, अच्छा भी लगेगा जनता को।
पैंतीस रुपए में डॉलर मिल रहा है, क्या ये सच नहीं है? तीस रुपए लीटर पेट्रोल मिल रहा है, क्या ये सच नहीं है? साढ़े छह करोड़ लोग वापस बिलो पॉवर्टी लाइन चले गए, सच नहीं है?
झूठ है ये।
अरे छोड़िए भाई, आपकी नीति आयोग की रिपोर्ट जाकर पढ़िए।
आज पॉवर्टी रेट से बारह फीसद से लोग बाहर निकल रहे हैं, आपके समय पे आठ फीसद था।
जितने जितने इंडेक्स जितने इंडेक्स हम भूखमरी, अरे सुने ना भाई, देखिए आप सुन तो लीजिए।
चौदह करोड़ लोगों को हमने पॉवर्टी से निकाला। आईएमएफ की रिपोर्ट है कि वन परसेंट से कम रही है।
अच्छा बोलने दीजिए उनको, फिर बोलिएगा जवाब।
अरे पर झूठ आंकड़े।
नहीं, दिक्कत दिक्कत प्रॉब्लम यह है
और बोलने तो दीजिए।
चलिए
कि झूठ को छुपाने के लिए तेज भी बोलना पड़ता है और झूठ को छुपाने के लिए झूठ भी बोलना पड़ता है। हम पूछ रहे हैं कि जितने इंडेक्स हैं, हंगर इंडेक्स से लेके पीपीआई इंडेक्स से लेके सारे इंडेक्स में देश नीचे क्यों चला गया?
चलिए,
क्या यह सच नहीं है? क्या यह सच नहीं है कि आज महंगाई है?
एक वाक्य,
क्या 410 का सिलेंडर महंगा था, साढ़े ग्यारह सौ का सस्ता है? अभी एक छोटी बच्ची ने पूछा कि अच्छे दिन, आज मोदी जी अच्छे दिन की बात नहीं करते, अच्छे दिन आएंगे भाइयों बहनों मित्रों, कहां गए अच्छे दिन?
चलिए,
लोग कह रहे पुराने दिन ही ले आओ भाई।
अच्छे दिन और नोटबंदी, दो ऐसे शब्द हैं जो आप लोग एकदम एमनेशिया के शिकार हो गए।
इन्होंने, हाँ नहीं नहीं, कोई एमनीजिया नहीं है। जो हमारे काम है जनता के सामने, और जनता ने इस पे वोट भी दिया, इन्होंने यही कैंपेन चलाया। पर इन्होंने हंगर इंडेक्स की बात की। अंजना जी आप तो बहुत चीजों को ट्रैक करती है, उसी हंगर इंडेक्स में जिनको हम वीट भेजते हैं, मतलब कि अफगानिस्तान और श्रीलंका हमसे ऊपर, ये हंगर इंडेक्स को मानेंगे पर देश का जो सूचकांक है उसको नहीं मानेंगे। मैं इनसे पूछना चाहता हूं, अनएम्प्लॉयमेंट की बात करते हैं ना, बेरोजगारी की, मैं धड़ल्ले से बोलता हूं कि उत्तर प्रदेश में चार फीसद अनएम्प्लॉयमेंट है, राजस्थान में कितनी है? बाईस फीसद। नहीं बताएंगे। अभी हम कर्नाटका छोड़कर गए, वहां पर पैंतालीस फीसद एफडीआई देश की आई थी, बताइए राजस्थान में कितनी एफडीआई आई थी? नहीं बोलेंगे। आपको मैं और भी आंकड़ा देता हूं, चलिए आप बता रहे थे ना पॉवर्टी का, गुजरात ने तीस फीसद से सोलह फीसद को अपनी पॉवर्टी को किया, उसी सम, समय में राजस्थान की पॉवर्टी फोर्टीन पॉइंट सेवन परसेंट से तेईस फीसद हो गई। किसने पॉवर्टी बढ़ाया भाई? आप इन चीजों का आंकड़ों के साथ
मैं बताता हूं,
छोटा सा जवाब,
जवाब दीजिए
नहीं नहीं,
उसके बाद प्रश्न लेंगे।
ना।
देखिए राजस्थान, राजस्थान एक बीमारू राज्य था, पिछड़ा राज्य था, उसके बावजूद पिछले जो क्वार्टर की जीडीपी ग्रोथ रेट है वो गुजरात से ज्यादा है।
छोटा सा जवाब। राजस्थान वर्सेस यूपी कर रहे हैं, कर्नाटक वर्सेस राजस्थान।
वापस आता हूं, आपने कहा 22% राजस्थान में, अरे भाई 28% तो बाकी राज्यों में, कर्नाटक में थी, और 38% हरियाणा में है।
नहीं नहीं, ये कहां से आंकड़ा? अट्ठाईस फीसद अनएम्प्लॉयमेंट कर्नाटका में कहां से आंकड़ा आ रहा है भाई?
हरियाणा में 28% थी, 28% थी।
सीएमआई का डेटा आप कोट कीजिए, मैं आपको दिखा देता हूं।
तीन, मैं तीन क्वार्टर का बताता हूं, 28% एवरेज थी।
एक से तीन क्वार्टर का क्या होता है भाई?
और उसके बाद सुनिए ना भाई, हरियाणा ज़ीरो अनएम्प्लॉयमेंट रेट थी और उसके बाद 38 परसेंट पर हरियाणा पहुँच गया।
अंजना जी, मेरे पास सीएमआई का डेटा आप देख लीजिए। यदि मैं झूठ बोल रहा हूँ बेटा आके देख लो एक बार आंकड़े, किसी को बुला लीजिए।
ये राज्यों को आपस में लड़ाना बंद कीजिए। बताइए दो, ये बताइए दो करोड़ रोज़गार कहाँ है?
अरे आओ बेटा आओ, क्या नाम है आपका?
ये बताइए पिछले आठ, ये बताइए पिछले आठ जुलाई को ये कहा गया था कि दस लाख दस लाख रोज़गार मिलेंगे।
आओ आओ इधर आओ, इधर आइए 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 आइए, डरिए मत आइए आइए, डरिए मत आइए, एक बार आइए, ऊपर से आइए। क्या नाम है आपका?
दस लाख में से कितने रोज़गार मिले?
हाँ मेधा, ये सीएमआई का अनएम्प्लॉयमेंट डेटा है, जरा एक बार कर्नाटका का कितना है और राजस्थान का कितना है पढ़कर बताइए। अनएम्प्लॉयमेंट डेटा है मार्च 2020, एज ग्रुप नहीं, सीएमआई का डेटा जो आप रोज कोट करते हैं, बताइए कर्नाटका और राजस्थान का
कौन सा एज ग्रुप है ये भी पढ़ के बताइएगा। सीएमआई का एज ग्रुप के अकॉर्डिंग आता है, पढ़ना सीख लीजिए
माइक
पढ़ के बताइए।
उसको जरा एक बार।
नहीं है उनके पास, माइक नहीं है, ऐसे आवाज नहीं आएगी।
हाँ हाँ, ये लीजिए, ये लीजिए, मेघा जी बोलिए,
माइक, माइक
Karnataka 2.3% and Rajasthan 26.4%.
बताइए, अब बताओ क्या बताओ, ये झूठ, इतना झूठ,
मैं बताता हूँ, बताइए बेटा, बताइए, दिखाइए, मुझे भी दिखा दीजिए। ट्वेंटी twenty two point nine percent Karnataka का पिछले क्वार्टर में
आइए आइए वापस आइए, आप वापस आइए।
आप दिखा दो कौन कहां से पढ़ रहे हो, बता दो।
था। अरे सुनिए ना भाई, twenty two point nine percent
Anjana ji, ये फैक्ट फ्री डिबेट ना
पिछला
कर्नाटक इतना हारने के बाद भी,
हो भाई।
चलिए ठीक, अगला प्रश्न लेते
इतनी बुरी तरह हारने के बाद भी,
चलिए
हैं।
और अभी ट्वेंटी नाइन परसेंट है।
हम ले लूं ये वापस, थैंक यू आप
हाँ ले लीजिए ना, क्यों नहीं ले लीजिए।
भाई है मेरे, वैसे
जल्दी पूछो,
सर यहाँ पे रेसलर्स की अभी बात हो रही थी कि बृजभूषण जी को अभी किसी ने अरेस्ट नहीं किया है, तो उनके खिलाफ कोई प्रूफ भी नहीं आया है।
नाराज हो जाते हैं।
जैसे कि अभी बात हुई थी कि राहुल गांधी जी पे भी रेप केस था, पर जब तक उनके खिलाफ प्रूफ नहीं आया था उन्हें भी अरेस्ट नहीं किया गया था। तो यहाँ पे ये बीजेपी को क्यों टारगेट किया जा रहा है कि अगर बृजभूषण जी बीजेपी से हैं तो बीजेपी उनको सपोर्ट कर रहा है, अगर उनके खिलाफ प्रूफ हो तब उन्हें सपोर्ट करा जाए ना।
राहुल गांधी जी को हाईकोर्ट ने क्लीन चिट दी, चार्जशीट फाइल हुई। हम तो कह रहे हैं करिए ना, बीजेपी कहे, बीजेपी कहे कि बृजभूषण सिंह
राहुल जी अरेस्ट हुए?
बैठ जाइए।
एक एक हजार संत महाराज है, जिस तरह से उसको बचाया जा रहा है। बीजेपी दिल्ली पुलिस से कहे कि एफआईआर करो और जाँच करो। सुप्रीम कोर्ट को बीच में आना पड़ता है एफआईआर के लिए। मुझे लगता है कि जिस तरह से बृजभूषण सिंह को बचाया जा रहा है, बहुत बड़े बीजेपी के राज उस व्यक्ति के पास है।